करोना वाइरिस महमारी की वजह से देश भर में लागू किये गए लॉकडाउन के चलते स्थानी स्वारगाट उप मंदल प्रशाशन द्वारा क्वारंटाइन किये गए लोगों, ट्रक चालकों और अन्य जरूरतमंद लोगों को संतोशी माता मंदिर कमेटी स्वारगाट क्षेतर के समाज सेवियों और व्यापार मंदल के साथ मिलकर तीन टाइम मुफ्त भोजन की विवस्था की गई है जब से लॉकडाउन हुआ है तब से मंदिर कमेटी इन जरूरतमंदों के खाने की विवस्था कर रही है बतादे की स्थानि प्रशाशन ने स्वारगाट में फोरेस्ट रेस्ट हाउस, पी डबल्यू डेस्ट हाउस और मिढ हिमाले कार्याले में चार क्वारिनटाइन सेंटर बनाए हैं जिनमें सौसिático ज़ादा लोग वारिनटाइन किये गए हैं संतोशी माता मंदिर कमेटी स्वारगाट इन लोगों के तीन टाइम के भोजन की व्यवस्था कर रही है वहीं नेशनल हाईवे चंदिगण मनाली से राशन सबजी दूदादी ले जाने वाले ट्रकों, पिक अपों और अन्य वाहन चालकों के लिए भोजन की व्यवस्था कर रही है बतादें की लॉकडाउन के चलते देश भर में होटल ढाबे बंध हैं जिसके चलते वाहन चालकों को खाने के लिए भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस संकट की घड़ी में संतोशी माता मंदिर कमेटी इन लोगों को भोजन की विवस्था कर भरपूर सहायता कर रही है मंदिर में भोजन बनाने और अन्य कारियों के लिए स्थानी समात सेवी, युवक और अन्य लोग भी सहायता कर रही है वहीं भोजन बनाते समय लोगों से शोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करवाया जाता है। फटानिया लोग जो भी आओं की लोग है, अपने घरों से कोई मक्की की रोटी बना कर ला रहा है, कोई चपातिया ला रहा है। का सब भाईयों का भेन जो माताय मेने हैं जो इतनी मेंट करके मक्यी की रोटी और कंटी चबातियां यहां भेज रहे हैं यहां पर आपका मैंसा दोटुसें हमारे साथ है जो भी जुड़े हुए गाम के लोग काम करने सुभर से शाम तक आता है इतनी मेंट्स से अपने घर में कोई काम नहीं करता तो इसमें जिस दिन से लोकडावन हुआ स्वारघाट से दीनानाथ ठाकुर की रिपोर्ट